चलिए तो बात कर लेते हैं IDBI BANK के बारे में। दोस्तों, सरकार की तरफ से एक बड़ा अनाउंसमेंट हम लोगों को आज के दिन देखने को मिल रहा है। जिस तरीके से लगातार जो है स्टॉक्स के अंदर हम लोगों को अब तक कमजोरी देखने को मिल रही थी, लगातार काफ़ी दिनों से स्टॉक्स के अंदर वीकनेस बनी हुई थी, आज काफ़ी अच्छी खासी चाल जो है IDBI BANK के अंदर देखने को मिली। तो देखिए, एक बड़ी खबर निकल के आ रही है, सरकार की तरफ से एक बड़ा धमाका हुआ है जिसकी वजह से अच्छा खासा मोमेंटम आपको आज स्टॉक्स के अंदर देखने को मिला है। तो सरकार इसके अंदर से लगभग 45.5% स्टेक्स जो है बेचने वाली है, डाइवेस्टमेंट करने वाली है, जिसकी वजह से अब लग रहा है कि कहीं ना कहीं प्राइवेटाइजेशन की दौड़ में ये बैंक जो है हम लोगों को बहुत तेज़ी के साथ में मूव करता हुआ नजर आना चाहिए। तो अब ये जो सारी खबर निकल के आ रही है, कहीं ना कहीं ये जो प्रोसेस है ये आगे आने वाले दिनों के अंदर अमल में लाई जाएगी। तो कहीं ना कहीं आगे आने वाले दिनों के अंदर और भी तेज़ी जो है इस बैंक के अंदर आपको देखने को मिल सकती है। फिलहाल देखें तो बड़ी खबर जो है इस वक्त की कही जा सकती है, जिस वजह से आज स्टॉक्स के अंदर आपको तेज़ी का माहौल देखने को मिला और आगे भी जो है आपको स्टॉक्स के अंदर तेज़ी का माहौल जो है देखने को मिल सकता है। स्टॉक्स के अंदर आज बड़ी हलचल आपको आज के दिन देखने को मिली है। लगभग दस परसेंट की तेज़ी आपको इसके अंदर बनती हुई नजर आई। जिस तरीके से लगातार जो है ऊपर नीचे के चार्ट पैटर्न पिछले कुछ दिनों से बनते हुए नजर आ रहे थे, कल भी भयंकर गिरावट आपको जो है बाजार के अंदर देखने को मिली थी और लगभग तैंतीस रुपये के आसपास ये स्टॉक्स आपको जाता हुआ दिखाई दिया था। तो अच्छा खासा मोमेंटम इसके अंदर जो है आज के दिन आपको देखने को मिल रहा है। तो जिस तरह की खबर आई है उस पर हमें रिएक्शन देखने को मिल चुका है। लगातार जो है और भी ऊपर के लेवल हमें इसके अंदर देखने को मिल सकते हैं। देखिए, मैं पिछले छः महीने की चाल अगर इसके जो है आपके सामने रखने की कोशिश करूँ तो चालीस रुपये से भी ऊपर के लेवल आपको इसके अंदर दिखाई दे चुके हैं। लगभग बयालीस रुपये तक ये स्टॉक्स हम लोग को जाता हुआ नजर आया था। वहाँ से लगातार गिरावट देखने को मिली और लगभग तीस रुपये से भी नीचे के लेवल इसके अंदर हम लोगों को देखने को मिले थे। धीरे धीरे करके सही वापस से अच्छा खासा मोमेंटम जिस तरीके से इसके अंदर बनता हुआ नजर आ रहा था, तो टोटल मार्केट के अंदर हम लोगों को जो गिरावट देखने को मिल रही थी, तो उसी के आधार पर इसके अंदर भी हम लोगों को गिरावट देखने को मिल रही थी। लगभग तैंतीस रुपये तक के नीचे के लेवल हम लोगों को दिखाई दिए। अब वापस से रिकवरी देखने को मिली है, लगभग दस परसेंट की तेजी इसके अंदर आपको आज के दिन देखने को मिल चुकी है। तो बहुत ही बढ़िया खबर कही जा सकती है, जिसकी वजह से अच्छा खासा मोमेंटम जो है हमें IDBI BANK के अंदर देखने को मिला। तो दोस्तों, अब किस तरीके के संकेत हमें बैंक से प्राप्त हो रहे हैं? देखिए, अगर आज की ओपनिंग की बात की जाए तो लगभग चौंतीस रुपये बीस पैसे के आसपास ओपन होता हुआ नजर आया था। तो जहां पर खुला था उसके थोड़े ही नीचे ये स्टॉक्स हम लोगों को मूव करता हुआ नजर आया। लगभग चौंतीस रुपये के आसपास लो इसके अंदर आज के दिन बनता हुआ नजर आया। उसके बाद में दिन भर जो है हमें बैंक के अंदर तेजी देखने को मिली है और अगर हाई की बात करें तो लगभग सैंतीस रुपये चालीस पैसे के आसपास ये जाता हुआ नजर आया। क्लोजिंग भी आपको हाई के आसपास ही दिखाई दे रही है, सैंतीस रुपये बीस पैसे के आसपास क्लोजिंग देखने को मिल रही है। लगभग तीन रुपये चालीस पैसे का मूवमेंट इसके अंदर हम लोगों को आज के दिन देखने को मिल चुका है। लगभग दस परसेंट की तेजी जो है इसके अंदर बनती हुई नजर आई है। देखिए, अगर बावन वीक हाई की बात करते हैं तो लगभग छप्पन रुपये के आसपास ये गया था लगभग सात जुलाई दो हज़ार बीस में। तो कहने का मतलब ये है कि मोमेंटम इसके अंदर काफ़ी तगड़ा हुआ था उस समय, बट अगर देखें तो गिरावट चल रही थी और काफ़ी तगड़ी गिरावट हमें इसके अंदर देखने को मिल चुकी है। नीचे लगभग तीस रुपये से भी नीचे के लेवल हमें इसके अंदर बनते हुए नजर आए थे। फिलहाल में दोस्तों अगर देखें तो डिलीवरी किस तरीके की उठती हुई नजर आ रही है, लगभग पच्चीस परसेंट से ज़्यादा की डिलीवरी इसके अंदर उठती हुई नजर आ रही है। तो कहीं ना कहीं पॉजिटिव संकेत हमें बैंक के माध्यम से इस समय प्राप्त हो रहे हैं। चलिए लॉन्ग टर्म के नज़रिए से देखते हैं तो किस तरीके का ये बैंक हम लोगों को दिखाई दे रहा है। देखिए, मार्केट में वैल्यू कितनी है तो लगभग उनतालीस हज़ार आठ सौ।
करोड़ रुपए की मार्केट में वैल्यू दिखाई दे रही है, मार्केट कैप दिखाई दे रहा है। इसी तरीके से अगर देखें तो अभी हाल फिलहाल में यानी कि 2020 के अंदर इस बैंक के द्वारा कोई भी डिविडेंड डिक्लेयर करता हुआ नहीं नजर आए हैं। प्रॉफिट की बात करते हैं तो प्रॉफिट ग्रोथ नेगेटिव दिखाई दे रही है, 61% से ज़्यादा की गिरावट हमें देखने को मिल चुकी है। इसी तरीके से अगर रिटर्न ऑन इक्विटी की बात करते हैं तो उसके अंदर भी हाल फिलहाल में गिरावट देखने को मिली है, लगभग 44% से ज़्यादा की गिरावट इस समय देखने को मिल रही है। देखिए अगर आर ओ सी की बात करते हैं तो इसके अंदर भी गिरावट देखने को मिल रही है। और अगर बात करें प्रमोटर्स की तो लगभग 94% की होल्डिंग इसके अंदर बनती हुई नजर आई है। तो कहीं ना कहीं तो ये होल्डिंग हल्की होनी ही थी। तो आपने देखा कि काफ़ी बड़ी खबर जो है इस वक्त हम लोगों को देखने को भी मिली है। अब देखिए अगर एक साल का चार्ट पैटर्न देखें तो आपको ऊपर नीचे के बराबर चार्ट पैटर्न देखने को मिल चुके हैं। जिस तरीके से मूवमेंट लगभग छप्पन रुपये के आसपास तक हम लोगों को देखने को मिला था जुलाई के महीने में, वहाँ से लगातार जो है गिरावट का सिलसिला बना हुआ था और काफ़ी नीचे जाने के बाद में अच्छी खासी रिकवरी हमें इसके अंदर भी दोबारा भी देखने को मिल चुकी है। तो अब जो है इस खबर के बाद में अच्छा खासा उछाल भी हमें इस बैंक के अंदर देखने को मिल सकता है। देखिए अगर पीयर कंपैरिजन में बात करें तो ये बैंक लगभग छठे नंबर पे हम लोगों को दिखाई दे रहा है, उनतालीस हज़ार आठ सौ सैंतीस करोड़ के मार्केट कैप के साथ में। देखिए अगर मोमेंटम की बात करें तो रिटर्न ऑन इक्विटी के अंदर पिछले पाँच साल, तीन साल और एक साल में लगातार जो है हम लोगों को गिरावट देखने को मिल रही है। अगर मोमेंटम देखें तो लगभग चालीस परसेंट की गिरावट हमें देखने को मिली है पाँच साल में, तीन साल में लगभग बावन परसेंट से ज़्यादा की गिरावट देखने को मिल चुकी है। और इसी तरीके से अगर एक साल की बात करते हैं तो भी आपको इसके अंदर लगभग चवालीस परसेंट से ज़्यादा की गिरावट देखने को मिल रही है। आर ओ ए की बात करते हैं तो यहाँ पर भी आपको गिरावट का ही सिलसिला दिखाई दे रहा है। पाँच साल में लगभग ढाई परसेंट से ज़्यादा की गिरावट देखने को मिली है, तीन साल में लगभग साढ़े तीन परसेंट से ज़्यादा की गिरावट देखने को मिली है और एक साल में भी ये लगभग चार परसेंट से ज़्यादा की गिरावट के साथ में हम लोगों को दिखाई दे रहा है। अब अगर बात करते हैं नेट एनपीए की तो यहाँ पे आपको कुछ जो है अच्छे खासे लेवल्स देखने को मिल रहे हैं। कहने का मतलब ये कि एनपीए जब भी आपको जो है नीचे की तरफ जो है मूव करते हुए नजर आते हैं तो कहीं ना कहीं बैंक के लिए पॉजिटिव संकेत दिखाई देते हैं। तो यहाँ पर आपको पाँच साल, तीन साल और एक साल की स्थिति मजबूत दिखाई दे रही है। एनआईएम की बात करते हैं तो यहाँ पर भी आपको पॉजिटिव लेवल्स देखने को मिल रहे हैं एक साल, तीन साल और पाँच साल के दौरान। इसी तरीके से दोस्तों अगर बात करते हैं इसके अंदर जो शेयर होल्डिंग पैटर्न्स हम लोगों को दिखाई दे रहे हैं, प्रमोटर्स की हिस्सेदारी लगभग चौरानवे दशमलव सात एक परसेंट के आसपास दिखाई दे रही है। डीआईएस की हिस्सेदारी की बात करते हैं तो लगभग पौने तीन परसेंट के आसपास बनती हुई नजर आ रही है। पब्लिक की हिस्सेदारी की बात करते हैं तो दो परसेंट से ज़्यादा की देखने को मिल रही है। एफ I लगभग पॉइंट थ्री फोर परसेंट के आसपास देखने को मिल रही है। देखिए कोई प्लेज होल्डिंग नहीं है, एक पॉजिटिव चीज़ यहाँ पर भी देखने को मिल रही है। देखिए क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे अगर देखें तो किस तरीके का परफॉर्मेंस हमें बैंक के अंदर देखने को मिल रहा है। तो अभी जो हाल फिलहाल में नतीजे डिक्लेयर हुए थे यानी कि क्यू थ्री के, तो उसके अंदर जो हम लोगों को इंटरेस्ट इनकम दिखाई दे रही है लगभग चार हज़ार पाँच सौ तिरसठ करोड़ रुपए के आसपास देखने को मिल रही है, जो कि पिछले क्वार्टर में आपको देखने को मिल रही थी लगभग चार हज़ार छः सौ नवासी करोड़ रुपए के आसपास। तो कहने का मतलब ये कि पिछले क्वार्टर से हम लोगों को इस बार गिरावट देखने को मिली है। इसी तरीके से दोस्तों अगर देखें तो नेट प्रॉफिट के अंदर किस तरीके का रुझान देखने को मिल रहा है तो 324 करोड़ रुपए के मुकाबले वो आपको बढ़ता हुआ नजर आ रहा है, लगभग 378 करोड़ रुपए के आसपास पहुंच चुका है। एक और पॉजिटिव संकेत हमें बैंक के अंदर जो है प्राप्त हो रहा है वो हो रहा है ग्रोस एनपीए और नेट एनपीए के अंदर। तो सबसे पहले नेट एनपीए देख लेते हैं, जो कि पिछले क्वार्टर में आपको दिखाई दे रहा था लगभग 2.67% के आसपास, जो कि इस क्वार्टर में आपको दिखाई दे रहा है लगभग 1.94% के आसपास। तो गिरावट देखने को मिली है, तो पॉजिटिव संकेत बैंक के लिहाज से देखा जा सकता है।
इसी तरीके से अगर ग्रोस एनपीए की बात करते हैं तो पच्चीस दशमलव जीरो आठ परसेंट के आसपास देखने को मिल रहा था पिछले क्वार्टर में, और अगर इस क्वार्टर की बात करते हैं तो तेईस दशमलव पाँच दो परसेंट के आसपास आपको दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पर भी आपको पॉजिटिव संकेत दिखाई दे रहे हैं। तो कहने का मतलब ये कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे देखें तो अभी हाल फिलहाल में जिस तरीके से प्रॉफिट बढ़ता हुआ नजर आ रहा है, एनपीए कम हो रहे हैं, तो पॉजिटिव संकेत माने जा सकते हैं। देखिए अब कहीं ना कहीं निगाहें होने वाली हैं क्यू फोर के नंबर्स पर, किस तरीके के इसके नंबर्स रह सकते हैं और भी उछाल जो है हमें बैंक के अंदर देखने को मिल सकता है। अब देखिए अगर बात करें कि लॉन्ग टर्म में किस तरीके की एक्टिविटी हमें बैंक के अंदर दिखाई दे रही है, तो 2020 के अंदर अगर मार्च 2020 की स्थिति देखें तो 20,825 करोड़ रुपए के आसपास इंटरेस्ट इनकम दिखाई दे रही है, जो कि पिछले साल आपको देखने को मिल रही थी लगभग बाईस हज़ार इकहत्तर करोड़ रुपए के आसपास। तो कहने का मतलब ये है कि वहाँ से भी आपको तेज़ी के संकेत प्राप्त हो रहे हैं। इसी तरीके से अगर जो है प्रॉफिट की बात करते हैं तो लगभग नेगेटिव देखने को मिल रहा है, और अगर इस बार की बात करें तो भी नेगेटिव देखने को मिल रहा है। हाँ, ये बात ज़रूर है कि पिछली बार से जो नुकसान हुआ है वो कम होता हुआ नज़र आ रहा है। अब अगर नेट प्रॉफिट की बात करते हैं तो नेट प्रॉफिट के अंदर भी हम लोगों को जो है पॉजिटिव लेवल्स देखने को मिल रहे हैं, जो कि पिछले पिछले साल जो आपको दिखाई दे रहा था लगभग 15,116 करोड़ रुपए के आसपास नेगेटिव, इस बार आपको देखने को मिल रहा है लगभग 12,000 करोड़ रुपए के आसपास नेगेटिव। तो कहने का मतलब है कि यहाँ पर भी आपको जो है तेजी के संकेत बैंक के माध्यम से प्राप्त हो रहे हैं। अब देखिए एक नज़र डाल लेते हैं कि डिविडेंड की स्थिति फिलहाल की डेट में क्या दिखाई दे रही है। तो फिलहाल की डेट में कोई डिविडेंड जो है बैंक की तरफ से हम लोगों को नहीं देखने को मिल रहा है 2020 के अंदर, 2019 के अंदर। दोस्तों अगर आप डीमेट अकाउंट ओपन कराना चाहते हैं तो UPSTOX के साथ में जुड़ सकते हैं। बहुत ही बेहतरीन ये कंपनी हम लोगों को इसलिए दिखाई दे रही है क्योंकि लॉन्ग टर्म में डिलीवरी चार्ज बिल्कुल फ्री है, किसी भी तरीके का होल्डिंग पे ये चार्ज आपसे लेती नहीं है। दूसरी बात यह है कि अभी फिलहाल में कंपनी के अंदर एक ऑफर चल रहा है, कंपनी ओपन कर रही है फ्री में डीमेट अकाउंट। आपको अकाउंट ओपन के लिए किसी भी तरीके का कोई चार्ज जो है कंपनी को नहीं देना पड़ रहा है। तो अगर आप इसके अंदर डीमेट अकाउंट ओपन कराना चाहते हैं तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर दिया हुआ है, वहां से जाकर आप सीधे अकाउंट ओपन करा सकते हैं। दोस्तों अगर ये जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब करके रख लेना ताकि नई वीडियो के नोटिफिकेशन सीधे आपके मोबाइल पर मिल सकें। Thank you so much for watching.